इस वीडियो में हम जानेंगे कि मेटाफोर्स में ID Registration कैसे किये जाते हैं और फिर मेटाफोर्स का पहला प्रोजेक्ट फोर्स क्लासिक के लेबल्स बाई कैसे किये जाते हैं यह स्क्रीन पर आप देख सकते हैं एक ट्रास्ट वालेट के वालेट बेलेंस 75 डाई और 8 मेटिक तीन लेबल परसेस करके हम दिखाएंगे सबसे पहले जिनके लिंक से अब जूरना चाहते हैं उनके लिंक को कॉपी कर दीजिए अब ट्रास्ट वालेट में ये नीचे डैप्स में क्लिक करना है आपको अब उपर यहाँ पे सर्ज बार में इस लिंक को पेस्ट कर देना है और फिर सर्ज बार में ही टाच करके ये कीपेट को आउन कर लेना है और कीपेट में यहाँ से डान कर देना है अब यह आपके सामने Metaforz के Page आपन हो गया यह Appline ID यहाँ Appline के Direct Referral का Number अब यहाँ पर Sign Up Now पे क्लिक कर देना है और फिर यहाँ पर Wallet सिलेक्ट करना है मैं Trust Wallet को सिलेक्ट कर दिया अब आपके सामने आएंगे Smart Contact Call Page नीचे यहाँ पर Approve कर देना है अब यह आपके सामने आगया Successfully Registered ID Register हो चुके है यह है आपके ID और यह है आपके Link यहाँ से आप Link कोपी करके किसी के साथ भी Share कर सकते है अब स्क्रॉल करके नीचे देखिए Classic के Table Levels Buy करने के लिए यहाँ पर Preview पे क्लिक कर देना है अब आपके सामने यह Classic का पहला Level 5 डाई से Activate करने का Option आगया Activate पे क्लिक कर देना है और फिर Next Page में Proceed पे क्लिक कर देना है अब आपके सामने यह Page आएंगे Approve Die Confirm कर देना है यह आपके सामने Activation का Process चल रहा है अब इस Page में फिर से Approve कर देना है Please where the operation is processed यह Level 1 एक्टिब हो गए अब आपके सामने Level 2 का Activate का Option आजाएंगे जो की है 10 डाई क्या Activate पे क्लिक कर देना है Next Proceed पे क्लिक कर देना है और Next Approve Die Confirm कर देना है Next Page Smart Contact Call यहाँ पर आपको Approve कर देना है 2-3 सेकंड प्रोसेस में लगेंगे और फिर Level 2 बाई हो जाएंगे और फिर आपके सामने Level 3 एक्टिबेट का Option आजाएंगे एक्टिबेट पे क्लिक कर देना है Then Proceed एक दू सेकंड में ही Polygon Die Balance चेक करके Next Page Approve Die Confirm कर देना है Operation Processed Matic Approve कर देना है 2-3 सेकंड प्रोसेस और फिर Level 3 भी बाई हो जाएंगे बहुत ही Simple Process अब यहाँ पर उपर 3 लाइन पे क्लिक करके Home Page पे आ सकते है जहाँ पर आपके ID लिंक है और फिर अब यहाँ पे Classic Table में आप देख सकते है 3 Slot Process हो चुके है Preview पे क्लिक करके अगर Highest Level जो की है यहाँ पर 3 लेबल वहाँ पर क्लिक कर देते है तो आप यहाँ पर Auto Upgrade का Option देख सकते है यहाँ से आप चाहे तो Off भी कर सकते हो तो यह है ID Activation के Process बहुत ही Simple है हर कोई कर सकते है